नमस्कार, ग्लोब टीवी झारखंड के आलाप के इस कार्यक्रम में आप सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है। आज हमारे इस बीच उपस्थित है श्री अरविंद प्रसाद जी, जो कि भारत बचाओ आंदोलन के संस्थापक सह योग चिकित्सक और घरेलू चिकित्सक भी हैं, जिनसे आज हम चर्चा करेंगे ब्लड प्रेशर के बारे में, जो आजकल एक बहुत ही आम बीमारी का रूप ले चुका है। आइए हम जान लेंगे कुछ इस बीमारी के बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारियाँ। नमस्कार अरविंद जी, आलाप के इस कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार, धन्यवाद।
सबसे पहले हम लोग जानना चाहेंगे ब्लड प्रेशर क्या है, इसका कारण और लक्षण क्या होता
ठीक है, बहुत बहुत ही अच्छा। सबसे पहले तो मैं अपना परिचय बता दूं, जैसा प्रज्ञा जी बताई कि मैं अरविंद प्रसाद भारत बचाओ आंदोलन के संस्थापक के रूप में, जो राजीव भाई दीक्षित के प्रेरणा स्रोत से बना हुआ है और उन्हीं के अभियान को भारत बचाओ आंदोलन लेके चल रहा है। इसका उद्देश्य है कि हम कैसे लोगों को बिना दवा का स्वस्थ रखें, घरेलू चिकित्सा द्वारा और अपने खान पान में परिवर्तन करने के करने के द्वारा, क्योंकि दवा जो है आजीवन खाने की चीज़ नहीं है।
है। जी।
हम लोगों को जो भोजन करने का, भोजन जो करते हैं, जलपान करते हैं, वो हमेशा खाने का चीज़ है, तो दवा खाने का हमेशा नहीं है। तो हम लोग कैसे बिना दवा का आजीवन स्वस्थ रहें, यही हम लोगों का लक्ष्य है। और लोगों को भारतीय मान्यता और परंपरा पर कैसे खड़ा किया जाए, ये भारत बचाओ आंदोलन का उद्देश्य है। तो योग जो है उस तो बहुत बड़ा चीज़ है, उसका कोई विकल्प नहीं है। योग से सारी बीमारियों का इलाज संभव है। लेकिन आजकल के डेट में जो नया पीढ़ी है वो समझता है कि हम लोग योग नहीं करेंगे, जिम करेंगे, तो वो हम लोग बाद में इस पर चर्चा करेंगे। लेकिन आज की जो समस्या है ब्लड प्रेशर का, तो मैं ब्लड प्रेशर को कोई बड़ा बीमारी नहीं मानता हूँ, लेकिन जिनको बीमारी हो गई है, जो दवा खा रहे हैं, उनके लिए तो ये बड़ा बीमारी है।
जी।
क्योंकि ये बीमारी जो है केवल लाइफ स्टाइल है। आज अगर हकीकत में समझा जाए तो जो ब्लड प्रेशर का बीमारी है वो केवल और केवल रक्त की अम्लता है, माने एसिडिटी है। तो ये क्या होता है कि जब हम खाना खाते हैं, चाहे शरीर में ए, सारा कुछ बीमारी अगर प्रज्ञा जी आप जानते भी हैं कि सारा बीमारी हम देखते हैं कि पेट से ही चालू होता है।
जी। पेट से ही है।
तो जब हम खाना खाते हैं और धीरे धीरे पेट में एसिडिटी अगर बढ़ रहा है, हाइपर एसिडिटी से लेके धीरे धीरे बढ़ने लगता है, माने एसिडिटी कम नहीं होता है, तो जो पेट की अम्लता जो है वो धीरे धीरे अगर ब्लड में पहुंच गई, ब्लड की अम्लता अगर बढ़ने लगी चाहे घटने लगी, तो आप समझ लीजिए कि प्रेशर माने ब्लड प्रेशर का निर्माण होने लगता है।
जी।
तो ब्लड प्रेशर जो है रक्त की अम्लता है, रक्त अगर अम्ल एसिडिटी अगर रक्त में बढ़ते गया तो समझिए कि लो बीपी और हाई बीपी, माने प्रेशर यहाँ पर दो तरह का हो गया, एक हाई बीपी और एक लो बीपी।
जी।
तो ब्लड प्रेशर का निर्माण रक्त की अम्लता के साथ है। तो अगर हम खान पान को ठीक कर लें, अगर धीरे धीरे चूँकि ब्लड प्रेशर जो है पेट की अम्लता के ऊपर का चीज़ है, तो अगर हम प्रेशर को कंट्रोल करना चाहते हैं तो पहले धीरे धीरे हम पेट की एसिडिटी को कम करें और धीरे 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 जब पेट की एसिडिटी सामान्य होने लगेगा तो रक्त की अम्लता भी समान होने लगेगा।
जी। जी।
तो निश्चित रूप से हम ब्लड प्रेशर को कंट्रोल कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए खान पान क्या होना चाहिए। क्योंकि हम लोग क्या करते हैं कि पहले आप भी जानती थी कि हम लोग मोटा अन्न खाते थे।
जी।
आजकल के डेट में हम लोग देखते हैं कि सारे लोग में ही से में ही चीज़ खाते खाने लगा। भारतवर्ष में जो चावल है और गेहूं है, एक्चुअली भारतवर्ष में आप अगर थोड़ा सा और हम लोग करीब हम हमको लग रहा है तीस पैंतीस साल अगर पीछे हम जाएंगे तो चावल और गेहूं की खेती नहीं के बराबर होता था। कोदो चाहे सब का मोटा अन्न होता था, और जिससे कभी लोग बीमार नहीं पड़ता था, हार्ट का बीमारी नहीं होता, प्रेशर तो बहुत दूर की चीज़ है, मैंने शुगर नहीं होता था, कोई बीमारी नहीं होता था। और आज के डेट में हर घर में प्रेशर का बीमारी है, डायबिटीज़ का बीमारी है, हार्ट का भी बीमारी बढ़ते जा रहा है। कभी गांव में अगर द, दस गो गांव मिला के किसी एक आदमी को प्रेशर का बीमारी होता था, तो हम लोगों को आज के डेट में जो लाइफ स्टाइल हमारा सुधर बिगड़ गया है ना, उसके चलते सारा बीमारी हो रहा है।
तो इसका मतलब कैसे हम लोग समझेंगे कि आ, मतलब इसका लक्षण क्या है ब्लड प्रेशर का, हाई ब्लड प्रेशर या लो ब्लड प्रेशर?
हाँ। देखिए, सबसे पहले आप इसमें दोनों में अगर लो बीपी है चाहे हाई बीपी है, उसमें दोनों में चक्कर आने लगता है।
जी।
मान लीजिए कि आपका सिर घूम रहा तो सिर घूम रहा, चाहे लग रहा है अकबकी लग रहा है, पूरा ढंग से दिमाग काम नहीं करा, आप बोलना चाह रहे हैं कुछ हो जब बोला जा रहा है कुछ, मैंने बेचैनी हो जा रहा है, पसीना पसीना शरीर हो, होते जा रहा है और आपका जो चक्कर लग रहा है, माने लग रहा है कि हमारा जो शरीर है वो घूम रहा है, तो दो दोनों स्थिति में चक्कर आएगा और पूरा पसीना पसीना हो जाए।
बेचैनी से।
तो उस स्थिति में अगर आप डॉक्टर का सहारा हम लेंगे तो डॉक्टर चेक करेगा प्रेशर तो लो है कि हाई है, वो आपको बताएगा। लेकिन आपको एक जो दर्शक है उनको भी मैं बताना चाह रहा हूँ कि वो दर्शक सीधे अपने, अगर मान लीजिए कि तुरंत हम लो बीपी है कि हाई बीपी है, हम अगर डॉक्टर के पास जाएंगे तो समय लग सकता है। तो सबसे पहले हम इसको ऐसे कोई भी लड़का, अच्छा मान लीजिए कि वो आदमी नहीं पकड़ रहा तो दूसरा आदमी भी जिनको ये चक्कर आ रहा वो यहाँ पर ऐसे पल्स मैंने चेक करना चालू करे। तो अगर यहाँ पर ऐसे नॉर्मल माने एकदम एक्यूरेट होना चाहिए, कोई सेकंड वाला घड़ी है, अच्छा मोबाइल अगर है तो स्टॉप वॉच में हम देखें कि एक मिनट में मतलब साठ सेकंड में ये बहत्तर से अस्सी के बीच है कि नहीं।
हम्म हम्म स्टॉप वॉच
अगर बहत्तर से अस्सी के बीच में नहीं है, अगर मान लीजिए कि अस्सी से लेके चौरासी, पंचानवे, छियानवे, संतानवे, अंठानवे, निन्यानवे, सौ चल रहा है तो हाई प्रेशर है।
तब मतलब हाई ब्लड।
और अगर मैंने बहत्तर से नीचे है, चौंसठ पैंसठ चल रहा है, तो उसको लो बीपी है।
जी।
तो एक तो फॉर्मूला है, क्योंकि चक्कर दोनों स्थिति में आएगा, बेचैनी दोनों की स्थिति में आएगा, लगेगा कि गिर गया तो गिर गया तो अगर चाहे काम कर रहा है दिमाग, बोल हम कुछ रहे हैं हो जा रहा है कुछ, तो इस स्थिति में सबसे अच्छा उपाय है कि अपने आप को चेक करें। क्योंकि डॉक्टर के बजाएंगे तो कुछ तो पैसा भी ले लेगा, तुरंत दवा भी लेगा, तो तुरंत हमारे पास उपाय है, आइए एक्यूरेट बताएगा।
जी जी।
या आप देख लीजिए, कोई भी आदमी, कोई भी जो दर्शक है, ALAAP टीवी के, टीवी झार, ग्लोब टीवी झारखंड के जो दर्शक है, वे देख लें यहाँ पर। अच्छा यहाँ पर भी किसी में हाथ यहाँ देख रहे पल्सेशन चलना चालू करे, तो हम कोई भी देखेगा यहाँ धीरे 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 पल्स चलना चालू करेगा, तो एक्यूरेट एक मिनट साठ सेकेंड में, मैंने साठ सेकेंड में कितना पल्स चल रहा है उसको हम काउंट कर लेंगे तो पता चल जाएगा कि हम लो बीपी के शिकार हैं कि हाई बीपी के शिकार हैं।
जी। जी।
तो उसी के अनुसार हाई बीपी का है तो उसका अलग इलाज है और लो बीपी का है तो अलग इलाज है, तुरंत मैंने उसका इलाज है। अगर आदमी उस पर कंसंट्रेट करे तो निश्चित रूप से हम लो बीपी और हाई बीपी या चाहे प्रेशर को चेक कर सकते हैं कि कैसे हम प्रेशर को हम कंट्रोल कर सकते हैं।
कंट्रोल कर सकते।
मैंने पता चल जाएगा कि हाई है कि लो है। ऐसा ना हो कि मान लीजिए कि आप सोच रही है कि ये तो हाई है, लेकिन वो तो चक्कर में लो में गिरा है, तो लो में गिरा है तो उल्टा अगर कर लीजिएगा तो और बिगड़ जाएगा केस।
हम्म। जी।
तो सबसे पहले इसमें हमको जानना चाहिए कि इसका प्रेशर लो है या हाई है।
डॉक्टर की सलाह लेना।
तो डॉक्टरी के सलाह से पहले हम अपना पल्स रेट देख लें। अब पल्स रेट हमको लग रहा है कि निश्चित रूप से आपको सही बताएगा।
म- आप अलग सहारा लीजिएगा तो तो वो बताएगा ही सही, लेकिन उससे भी ज़रूरी हम लोग इसको चेक कर लें।
जी। हम्म हम्म।
अचानक मान लीजिए कि आप 10 बजे रात में कुछ ऐसा केस हो गया, 11 बजे रात में हो गया, उस समय ना डॉक्टर मिलेगा ना कोई, तो आपके पास सबसे अच्छा उपाय है अपना पल्स चेक करें।
जी।
तो पल्स चेक करके देख लीजिए कितना है। अगर मान लीजिए कि बहत्तर से नीचे चल रहा है तो आप समझिए कि लो बीपी है, तो लो बीपी का उपाय करेंगे। अगर 80 से ऊपर चल रहा है तो हाई बीपी है, हाई बीपी का उपाय करेंगे।
तो हम जानना चाहेंगे, मान लीजिए ऐसा कुछ अचानक ऐसा परिस्थिति का कोई शिकार हो गए तो घरेलू उपचार में डॉक्टर के पास तो हम बाद में जाएंगे, लेकिन इंस्टेंट हम क्या उपाय कर सकते हैं?
हाँ हाँ। हम्म। देखिए, आग, आ, आज के डेट में हम लोगों को ए, सब घर में नमक मिलता है, ठीक है, बिना नमक का तो कुछ होता नहीं है, सब सब्जी में डालना नमक में।
जी।
लेकिन हम लोग पहले के, आप भी जानती होंगी कि जो आज़ादी के पहले भारतवर्ष में जो जो सादा नमक आया, सादा नमक किसी को खाने का चीज़ नहीं है। उससे नमक से नपुंसकता भी होता है, बहुत सारा बीमारी होता है, उससे प्रेशर भी बढ़ता है, घटता बढ़ता है, दोनों है।
बहुत सारे
तो पहले के लोग हम लोग सादा नमक खाते, सिंग सेंधा नमक खाते थे, जो उसको शुद्ध बोला जाता था।
सेंधा नमक है।
पर्व त्यौहार में भी जो हम लोग पूजा पाठ करते थे उसमें हम लोग शुद्ध नमक डालते हैं, मतलब शुद्ध मतलब सेंधा नमक डालते हैं।
हम्म।
लेकिन हम लोग अपने खान पान के चीज़ में उसको सादा नमक यूज करते हैं। तो हम अगर पूजा करते हैं उसमें सेंधा नमक यूज करते हैं, तो क्यों ना हम हमेशा सेंधा नमक यूज करें।
डेली यूज़ में।
तो हमको लग रहा है कि सेंधा नमक के प्रयोग से इस सब की समस्या नहीं आएगा। फिर भी हम लोग आज के डेट में आप भी जानती है कि कोई भी आदमी अपने नौकरी से सेटिस्फाइड नहीं है। अच्छा है, अगर नौकरी नहीं कर रहा है तो जहाँ भी है वो चाह रहा है कि हम कहाँ से ज़्यादा से ज़्यादा पैसा बटोरे।
जी।
तो उसके चक्कर में न समय पर वो खाना खा पाता है, न समय पर अपने शरीर के लिए कुछ कर पाता है। उस स्थिति में लाजमी है कि आप वो या तो लो बीपी का शिकार हो जाता है, नहीं तो हाई बीपी का शिकार हो जाता है।
जी।
तो आप सबसे पहले है कि जो भी लो बीपी और चाहे हाई बीपी के शिकार हैं, उनसे आग्रह मेरा यही है कि सबसे पहले हम आ, अपने घर में नमक को चेंज कर दें, नमक को चेंज कर दें, सेंधा नमक खाना चालू कर दें। और निश्चित रूप से हमको लग रहा है कि ये जो शरीर का प्रोफाइल है वो अपने आप ठीक करने लगेगा। लेकिन अगर सेंधा नमक आपके घर में है ले अब, और आप या तो लो बीपी के शिकार हैं, नहीं तो हाई बीपी का पल्स रेट बता रहा है कि आपका पल्स जो है चौंसठ पैंसठ के लगभग में चल रहा है, तो आप इंस्टेंट क्या करिए कि एक एक गिलास पानी ले लीजिए, एक चम्मच नमक उसमें घोल के तुरंत पी जाइए। तो देखिएगा, मैंने हमको लग रहा है विद इन पाँच मिनट के अंदर, पाँच मिनट के अंदर में आपको रिकवरी दे देगा। मतलब
तो दोनों में ही अगर मान लीजिए हाई बीपी या लो बीपी दोनों में ही एक ही?
नहीं, लो बीपी में हम बता रहे हैं, अगर लो बीपी के आप शिकार है, चौंसठ पैंसठ पल्स चल रहा, तो उसमें सेंधा नमक को पानी में घोल के पी लेना।
ओके।
लेकिन अगर आप हाई बीपी के शिकार हैं, जैसे 80 से ऊपर आपका पल्स रेट चल रहा है, तो उस स्थिति में हम क्या करेंगे, सेंधा नमक को एक टब पानी में, चाहे वो जाड़ा हो, गर्मी हो, बरसाती हो, एक टब पानी में सेंधा नमक को दो तीन चम्मच उसमें घोल देंगे।
जी जी।
उसमें आयुर्वेद बोलता है कि हमको समुद्र स्नान करवाना है, तो समुद्र स्नान तो मिलेगा नहीं।
जी।
अब हम रहेंगे मान लीजिए कि एक ऐसी जगह पर जहाँ से कई सौ किलोमीटर हमको जाना पड़ेगा समुद्र में से, तब तो जाते जाते वहीं पर हम <laughs> कुछ में हो सकता है। तो उस स्थिति में हमको क्या करना है कि सेंधा नमक में हम सेंधा नमक को पानी में घोलें और गर्दन से नीचे, यहाँ से नीचे हम उसको स्नान करवा दें।
जी।
लेकिन ध्यान रखना है कि स्नान कराने के बाद उस शरीर को कपड़ा से पोंछना नहीं है, वो अपने आप जैसे उस शरीर में घुल जाएगा तो देखिएगा उसका बीपी नॉर्मल हो गया।
पूछना नहीं। वाह।
तो दोनों केस में सेंधा नमक काम कर रहा है, आपको लो बीपी में भी और हाई बीपी में भी।
लो बीपी में आपको अंदर लेना है और
अंदर लेना है और हाई बीपी में उसको स्नान करवाना है।
स्नान करना।
तो ये ध्यान रखना है कि, लेकिन हमेशा ख्याल रखना है कि उसको शरीर तुरंत हम स्नान करवाए और कपड़ा से पोंछना नहीं है, अपने आप उसको सूखने देना है।
मतलब हम लोग का डेली लाइफ में सेंधा नमक बहुत ज़रूरी है।
हाँ, बहुत ज़रूरी है, इतना ज़रूरी है कि उसको अब अगर हम खाते रहें तो हल्का, अगर मान लीजिए कि आप बना रही हैं अपने पति देव को, चाहे अपने परिवार में खिला रही हैं, तो उनको असर नहीं पड़ेगा।
जी।
आप जानते हैं कि सेंधा नमक, हम बहुत जगह ऐसे ऐसे केस देखे हैं कि हम आपको इसी
क्या एयर होस्टेस बनना और वर्ल्ड की टॉप एयरलाइंस के साथ काम करना है आपका सपना? तो बारहवीं के बाद ज्वाइन कीजिए CTA Aviation and Hospitality Management Institute, now open in Jamshedpur. Practical training के साथ पाइए एयरपोर्ट और फाइव स्टार होटल्स में इंटर्नशिप करने का मौका and 100% placement. Education loan available. अभी कॉल कीजिए एट 7004615405।
के साथ हम जोड़ते हैं कि बहुत आदमी बोलता है कि नहीं सेंधा नमक थोड़ा आ, वो नॉर्मल साल्ट है, माने ये है तो उसका थोड़ा चटक कम रहता है।
हम्म।
तो ऐसी बात नहीं है, वो शुद्ध नमक है, है ना, उसमें थोड़ा सा हो सकता है कि ज़्यादा डालना पड़े, लेकिन कोई बात नहीं है।
हाँ जी।
और जो ऊपर से नमक खाते हैं ना, उसको तो खाना ही नहीं चाहिए।
जी।
लेकिन अगर सेंधा नमक मान लीजिए कहीं ऊपर से लेना पड़ेगा तो वो नुकसान नहीं करेगा, लेकिन व्हाइट जो सादा नमक है वो निश्चित रूप से नुकसान करता है।
टेबल सॉल्ट है।
और आज के डेट में तो लोग कमाने पर लगे हुए हैं, डेढ़ से डेढ़ सौ रुपये किलो सेंधा नमक बेच रहे हैं, लेकिन वो जितने आप सबसे अच्छा है मार्केट से पाउडर ना लें और घर में ढेला वाला लेके आए ओरिजिनल फॉर्म में, उसको कूट लें और बना लें, ज़्यादा अच्छा रहो, उसमें डुप्लीकेसी संभावना कम रहती है।
जी। अब हाँ।
हाँ।
अच्छा, हाई ब्लड प्रेशर में और लो ब्लड प्रेशर में दोनों में क्या-क्या खाने का परहेज करना पड़ता है?
हम्म। हाँ, देखिए खाने का परहेज जो है दोनों स्थिति में, अगर हम तो बताएंगे कि चाहे लो बीपी हो चाहे हाई बीपी हो, दोनों केस में तो मना किया जाता है कि गेहूं एकदम मत खाइए।
गेहूं और जितने मेही मेही अनाज अनाज में आता है, एकदम मेही में अनाज में आता है, तो दोनों स्थिति में हमको वर्जित करना है। तो अब बोलिएगा क्या खाएं, तो मकई हुआ, बाजरा हुआ, जौ हुआ, जितने भी मोटे अन्न हुआ उसको हम खाएं। दर्शक को समझना चाहिए कि जो पहले का खाना था उसको हम खाने, माने मोटा अन्न खाएं। मोटा अन्न खाएंगे तो एसिडिटी भी कम होगा, धीरे धीरे पेट की एसिडिटी कम होगा, हजम भी होगा।
हजम भी अच्छा।
और एक और बात है कि जर्सी गाय का दूध तो पीना ही नहीं है, चाहे लो बीपी हो या चाहे हाई बीपी हो। देसी गाय का भी दूध वर्जित किया जाता है अगर लो और हाई बीपी के शिकार हो रहे हैं तब।
जी।
अगर मान लीजिए कि ठीक है, अगर पीना भी चाहते हैं तो एक दो बार उसको पूरा गर्म करके फैट उसमें से निकाल लें तब उसको पिएं। अगर उसमें हल्दी डाल के पीते हैं तो अति उत्तम है।
बहुत अच्छा।
तो एक तो तो ये हो गया, ये परहेज दोनों के लिए है। और कोशिश करना है कि उनको एक निश्चित समय पर खाना खाएं। निश्चित समय पर खाना खाने का एक बना ले। जैसे मान लीजिए कि वो नौकरी करते हैं चाहे और कुछ जो भी काम करते हैं, तो हमारा ध्येय होना चाहिए कि हम एक निश्चित समय पर खाना खाएं ही, तभी वो खाना शरीर में जैसे पचने लगेगा। हम इसको स्टेट शब्दों में यही बोलेंगे कि अगर आपका खाना हंड्रेड परसेंट पच जा रहा है तो समझिए कि ना आपको प्रेशर लो होना चाहिए, ना हाई होना चाहिए, ना कोलेस्ट्रॉल बढ़ेगा, ना शुगर होगा, ना पार्किंसन की समस्या, में कोई किसी तरह की समस्या नहीं आएगा।
कोई
लेकिन अगर खाना पच नहीं रहा, आप समझ रहे हैं कि नहीं, हमको तो समय पर लोग खाना खाता ही है, मैंने आज हमको तीन बार खाना है तो भले असमय हो जाए लेकिन खाएंगे, उसमें हम लोग छोड़ेंगे नहीं। तो खाना हम जी खाते रहेंगे, आ हम सोच रहे हैं कि वो खाना तो पच जा रहा है, लेकिन वाकई वो खाना नहीं पच रहा। अगर प्रेशर बन रहा है, अगर बीपी बढ़ रहा है, अगर आपको शुगर की समस्या आ रही है, कोलेस्ट्रॉल बढ़ रहा, जितने तरह की समस्या हो रहा, सब समझ जाइए कि आपका खाना हजम नहीं हो रहा, ठीक है।
नहीं हो रहा,
तो तत्काल तो परिणाम तत्काल है कि आप नमक को घोल के पी लिए तो लो बीपी को नॉर्मल कर दिया। आइए अगर नमक को स्नान कर लीजिए तो हाई बीपी को कुछ देर के लिए कंट्रोल कर लिया। लेकिन कोशिश करना है कि हम कैसे इससे हंड्रेड परसेंट निजात निजात पा लें।
निजात
तो लो बीपी के लिए तो है कि आप कोशिश करें कि ये आपको मैं एक और है कि सेंधा नमक एक चम्मच ले लें और मैं अनार का रस ले लें हम। अनार का रस में एक चम्मच, एक कप अनार का रस, चाहे आधा गिलास एक गिलास जो भी अनार का रस ले लें, उसमें एक चम्मच सेंधा नमक डाल के उसको पी जाए तो धीरे धीरे आपको बीपी को भी ठीक करेगा, ठीक है।
जी।
लेकिन हम कोशिश करें कि जो हम खाना खा रहे हैं वो सुपाच्य हो, खाना आराम से पच जाए, तो जब पचने लगेगा तो आपको बीमारी नहीं होगा, निश्चित है।
जी।
और अगर हाई बीपी हो रहा है तो हाई बीपी में बहुत सारा है, लेकिन दर्शक को मैं यही कहना चाहूँगा कि जो भी हम फार्मूला बता रहे हैं तो ये नहीं कि आपको हाई बीपी है तो एक बार हम जितना फार्मूला बता रहे हैं वो सबको खाने लगे तो वो आपको नुकसान कर देगा। तो कोई भी फार्मूला हम अल्टरनेट में बता रहे हैं, जैसे मान लीजिए स्नान कर लिए तो एक तो समान होने लगेगा।
जी।
एक मेथी को भी उसमें लो बीपी को हाई बीपी को कंट्रोल करता है, तो उसमें मेथी को एक चम्मच मेथी को जो बारीक मेथी रहता है, छोटा मेथी रहता है, उसको एक गिलास पानी में रात में गर्म पानी में डाल देंगे।
कंट्रोल करता है।
सुबह में हम जो पानी पीते हैं, सुबह में सब लोग पानी पीता है, तो पानी पीने के 45 मिनट के बाद पहले पानी को धीरे धीरे इस पानी को पी जाना है।
हम्म। जी।
आप पीने के बाद अगर आपको माने ओल्ड एज के आदमी नहीं है, उनका दांत अगर नहीं है उस स्थिति में अलग है, लेकिन अगर दांत है तो जो मेथी है उसके अंदर में उसको चबा चबा के खा जाना है।
मेथी है।
तो एक ठो ये प्रयोग हो गया हाई बीपी के लिए। दूसरा प्रयोग है कि आप भी जानते हैं कि जो बेलपत्र चढ़ाया जाता है भगवान शिव को, तो भगवान शिव बहुत गर्म होते हैं।
जी।
बेलपत्र को चढ़ाने का मतलब ही है कि उनको शांति दे। तो हम लोग इसका लॉजिक जो है बेलपत्र का 3-4 पत्ता को लेकर उसको हम पीस लें सील पर, मिक्सी में नहीं।
हम्म।
हम यहाँ पर भी मिक्सी, चूंकि स्वदेशी का ही बात है यहाँ पर, तो मिक्सी में पीस, सील पर पीसना है।
हम्म।
और सील में पीस कर एक, एक गिलास पानी में उसको धीरे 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 गर्म करके एक कप कर देना है और एक कप उसको खाली पेट उसको पिलाना है, या तो सुबह पिलाए नहीं तो शाम, एक केवल एक दिन भर में एक बार।
जी।
तो एक तो हो गया मेथी का प्रयोग, दूसरा हो गया बेलपत्र का प्रयोग, और तीसरा प्रयोग है आपको आधा चम्मच दालचीनी, बारीक दालचीनी का पाउडर ले लें और आ, गर्म पानी के साथ सुबह खाली पेट उसको ले लें, तो निश्चित रूप से हाई बीपी की समस्या को दूर कर देगा।
तो ये जो आप उपचार बताए ये कितने दिनों तक करना है?
ये देखिए, ये अगर मान लीजिए कि आप कर रहे हैं तो एक महीना, दो महीना, तीन महीना कर सकते हैं, लगातार तीन महीना से ज़्यादा नहीं करना। तीन महीना के बाद उसको गैप करना है। और अब हमको विचार करना चाहिए कि हमारा कंट्रोल में हो गया तो ये नहीं कि हम खान पान फिर से गड़बड़ करने लगे।
जी।
तो कोशिश करना है कि हम जो दवा का भी, बेलपत्र का भी हमेशा प्रयोग नहीं करें, दालचीनी का भी प्रयोग हमेशा नहीं करें, मेथी का भी प्रयोग हम हमेशा नहीं करें। कोशिश करें कि हम खान पान में कैसे बैलेंस करें, कम से कम खाना खाएं या ज़्यादा से ज़्यादा पचाएं, तो निश्चित रूप से हम बीपी को कंट्रोल कर सकते हैं। केवल इस मैंने पहले तो हम प्राथमिक उपचार ही दे दिए, Normal balance diet हम लें, मोटा अन्न खाएं।
Normal balance diet.
जैसे मान लीजिए कि आप गेहूं भी खा रहे हैं, विशेष स्थिति में गेहूं तो लोग छोड़ता नहीं है चूँकि अब मैंने जीभ का भी टेस्ट, टेस्ट बन चुका है, तो थोड़ा आटा को मोटा पिसवा लीजिए और जितने भी ब्रांडेड आटा आ रहा है उसका परित्याग करें।
जी। आदत बन चुका है। जी।
क्योंकि वो आटा आ, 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 मैदा, उस मैदा टाइप का आटा रहता है।
मैदा सब।
और होता क्या है कि हम लोग जो आटा लेते हैं उसमें वो चूँकि आज आप पिसवा के ले रहे हैं ना, तो मैक्सिमम पंद्रह दिन तक आटा का प्रयोग करना है। पंद्रह सोलहवां दिन है ओरिजिनल आटा मैंने खराब होने लगता है। लेकिन आप देख रही हैं कि कितना तीन तीन महीना छः छः महीना का आटा जो मार्केट में जो आ रहा है, कई तरह का ब्रांडेड आटा, लोग उसको खाता है तो वो नुकसान करता है, उसमें केमिकल भी डालता है थोड़ा सा जायका बढ़ाने के लिए। तो उस तरह के आटा को न प्रयोग करके आप आप जो आटा पिसवा लें, आप पिसवाने के बाद उसमें अगर थोड़ा सा मोटा पिसवाया नहीं तो अब जो चोकर आता है उसमें डलवा दे सौ ग्राम, और तब उसको मिला के चाले नहीं, माने चलनी से चालना नहीं है, तो निश्चित रूप से बहुत बड़ा उसके अंदर में परिवर्तन आएगा।
हम्म
हमको लग रहा है, हम तो यही बोलेंगे कि जब स्टार्टिंग फेज में आपको बीपी, लो बीपी चाहे हाई बीपी के शिकार हैं, तो उसको आप धीरे धीरे प्राथमिक उपचार करके, जो घरेलू उपचार करके हम धीरे धीरे अपने खान पान को दवा के रूप में यूज करें। माने हमारा खान पान ऐसा होना चाहिए कि वो दवा, जैसे आपको डॉक्टर बोल दिया कि आपको एक बजे एक टैबलेट खाना है, तो हम लोग देखते हैं बहुत आदमी को कि एक बजे ही वो दवा खाएगा, वो दो बजे नहीं खा पाएगा, चाहे एक एक मिनट के अंदर में नहीं खाएगा। तो हम लोग कोशिश करना है कि खाना को समय पर खाएं, तो निश्चित रूप से हम कंट्रोल कर सकते हैं।
जी। अच्छा, ब्लड प्रेशर के साथ पानी का क्या संबंध है? पानी से क्या हम इसको कंट्रोल कर सकते हैं?
एकदम एकदम देखिए, बहुत ही अच्छा प्रज्ञा जी आपका क्वेश्चन है कि ब्लड प्रेशर से पानी तो सब बीमारी के इलाज है।
जी।
आप जानते हैं कि बोलता है कि जल ही जीवन है, तो जल को अगर ढंग से आदमी पीना चालू करे, क्योंकि आज के डेट में चाहे वो पुरुष हो चाहे महिला हो, जितना पानी पीना चाहिए और पानी कब पीना चाहिए कब नहीं पीना चाहिए उसको पता भी है तो पीना नहीं चाहता।
जी।
क्योंकि लेडीज में समस्या आता है कि टॉयलेट की समस्या आती है, अब पुरुष वर्ग में भी पानी प्यास लगता है तो पीता है, अच्छा महिला भी तो और कंजूसी करती है पानी पीने में। तो अगर पानी का बहुत बड़ी भूमिका, अगर हम पानी का ही ढंग से प्रयोग करें तो आप निश्चित रूप से ब्लड प्रेशर को पूरी तरह से खत्म कर सकते
अच्छा, मेरा सोचना है कि हम लोग हर किसी बीमारी को इसको
हाँ हाँ एकदम आपका बात एकदम हंड्रेड परसेंट है। हमको लग रहा है कि आप इस पर आजमाई हुई हैं तभी आप बोल रही हैं कि अगर आजमाती तो नहीं तो नहीं तो बोलती कि पानी से हम सारी समस्या का समाधान कर सकते हैं।
जी जी।
और खासकर जो अभी जो हम आपको एक और आपको बता देते हैं कि जैसे हल्दी, हल्दी नमक जो ये सब है आजीवन खाने का चीज़ है।
जी।
पहले के आप भी जानते थे कि हल्दी पहले हमारी माँ बहनें जो भी है पहले सील पर कच्चा हल्दी पीस के तब उसको सब्जी में भी डालती थी और दाल में भी डालती थी। तो आप हल्दी और पानी जो प्रयोग है चाहे नमक का आजीवन कर सकते हैं। तो हम इसमें एक स्टेप और बढ़ाएंगे, पानी को कैसे मेडिकेट करें। जैसे उसमें हम पानी में पा, एक मनुष्य को, नॉर्मल मनुष्य को कम से कम पाँच लीटर पानी पीना चाहिए, चाहे वो लेडीज हो चाहे जेंट्स हो। अब पानी पाँच लीटर वो पीना जिस दिन से चालू कर देगा तो हमको लग रहा है कि किसी तरह की समस्या नहीं आएगी। तो पानी में एक और काम करें कि थोड़ा सा कच्चा हल्दी, मार्केट में हर समय कच्चा हल्दी मिल रहा है, तो कच्चा हल्दी को थोड़ा सा इतना मान लीजिए पाँच लीटर का चीज़ है तो इतना माने एक इंची के लगभग में, आधा इंची भी है तो उसको थोड़ा सा या तो पत्थर पर तो थूड़ ले या सील में पीस के पानी में डाल दे या उसको बॉयल कर दे और उसी पानी को दिन भर पिए।
हम्म। अच्छा।
आप देखिएगा कि हमको लग रहा है कि एक से डेढ़ महीना के अंदर में ज़बरदस्त फायदा होगा। आप सोच नहीं सकती है कि कितना इससे फायदा है इस पानी से, क्योंकि पानी हंड्रेड परसेंट मेडिकेटेड हो गया। और वो पानी माने आप भी जानती है कि आयुर्वेद का जो हल्दी है वो एंटीबायोटिक है,
हर चीज़ में हल्दी का
हल्दी हर चीज़ में, यहाँ तक कि अगर मुंह पर भी लगाया जाए हल्दी ओरिजिनल तो उसका निखार अलग है। लेकिन हम लोग झूठ मूठ का इधर उधर जो कॉस्मेटिक में ध्यान दिया, पैसा का बर्बादी है, तो हम लोग तो इतने बोलेंगे कि पानी का प्रयोग से भी ब्लड प्रेशर को हंड्रेड परसेंट ठीक किया जा सकता है।
कंट्रोल ठीक किया जा सकता है, कंट्रोल।
कंट्रोल नहीं, कंट्रोल नहीं, कंट्रोल तो अंग्रेजी में मेडिकल साइंस बोलता है, लेकिन वो तो कंट्रोल भी नहीं करेगा।
जी जी।
आजीवन जब तक वो आप जिंदा है तब तक दवा खिलाते रहेगा, धीरे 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 बढ़ाते रहेगा। लेकिन हमारा उद्देश्य है कि दवा तो खाना ही नहीं चाहिए, है ना। तो हम बोल रहे हैं कि पानी का प्रयोग अपने लाइफ स्टाइल को सुधारते हुए हम निश्चित रूप से ब्लड प्रेशर को हंड्रेड परसेंट ठीक कर सकते
जी, मतलब एक छोटा सा प्रयोग करके हम अपने ज़िंदगी को स्वस्थ रह सकते हैं।
हाँ। और आ, हाँ ठीक है। और मान लीजिए कि ब्लड प्रेशर अगर बढ़ते बढ़ते, जैसे बहुत लोग आज के डेट में, पहले हम लोग गांव में जाते थे तो हमारी माँ बहनें उनको देती थी, गुड़ देती थी, चाहे दही अगर है तो दही में गुड़ मिला के शरबत बना के पिलाती थी।
गुड़।
आज के हर घर में चाय मिलेगा, कोई भी आ रहा है गांव में भी चले जाइए, चाय चाय पिला दीजिए, चाय पिला दीजिए, शहर में पिला दीजिए, चाय पिला दीजिए, चाय पिला दीजिए। तो चाय का आप जान लीजिए कि थोड़ा सा दर्शक जो है समझ लीजिए कि चाय एक ऐसी चीज़ है जो धीरे धीरे प्रेशर को बढ़ाता है।
मान लीजिए आपका लो बीपी के शिकार हैं, आप चाय पी रहे हैं, तो चाय पीते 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 एक समय हाई बीपी के शिकार होंगे। तो वो जो चाय है वो अंग्रेजों का है, क्योंकि ठीक है हम भारत में तो होता है, ये भारत में इसकी खेती होती है, लेकिन हम इसको बेच के और पैसा कमाए इसे। अंग्रेज चूंकि ठंडा देश के लोग हैं और ठंडा देश में उनका बीपी बढ़ता ही नहीं है, बहुत कम बढ़ता है। आप देखते हैं बहुत शांत होते हैं, लेकिन शांत है खाली दिमाग के सहारा लेते हैं, तो शांत होते हैं और चाय पिएंगे तब थोड़ा सा उनमें फुर्ती आएगा, तो उनको हम चाय बेचे। लेकिन भारत के लिए चाय नहीं है, चाय धीरे धीरे पीजिएगा तो आपको प्रेशर बढ़ने लगेगा, बेचैनी बढ़ेगा, प्रेशर बढ़ेगा और भूख को भी खत्म कर देगा।
बेचैनी बढ़े। जी।
सबसे बड़ी बात है भूख को खत्म कर देगा। तो चाय हम न पिलाकर हम भारतीय परिवेश में आए, भारतीय संस्कृति को अपनाएं, निश्चित रूप से हम ब्लड प्रेशर का बड़ा बड़ा बीमारी को भी ठीक कर रख सकते हैं। अगर मान लीजिए कि प्रेशर बढ़ते बढ़ते पार्किंसन हो सकता है, हाथ कांपने लगता है, शरीर एक जगह ठहरता नहीं है, मान लीजिए पैरालिसिस मार दिया, हम पैरालिसिस वाले पेशेंट को भी हम देखे हुए हैं, छोटा छोटा प्रयोग करके हम लोग ठीक करते हैं उसको।
जी।
तो पैरालिसिस ये सब बड़ा बड़ा बीमारी होता है, प्रेशर का ही है, और हार्ट को भी वो आपको नुकसान करता है।
हाँ जी। जी, ऐसे ही पूछने वाले थे कि ब्लड प्रेशर का हार्ट के साथ क्या संबंध है?
ब्लड प्रेशर के साथ हार्ट का एकदम उसी के साथ संबंध है। जैसे हमारा मान लीजिए कि हार्ट और शरीर में एक लीवर, लीवर है और हार्ट है। लीवर समझिए हार्ट का पैरेलल में माना जाता है, क्योंकि लीवर हमारा अगर खाना हम खा जो भी खाना खा रहे हैं और शरीर में समझिए कि लीवर एक ऐसा उसका रोल है कि शरीर में वो प्रहरी का कार्य करता है, माने सिक्योरिटी का कार्य करता है।
जी।
ये क्या चीज़, आप तो मान लीजिए कि हम तो मुंह में खा तो लिए, लेकिन उसको प्रोसेस में डालना है कि नहीं, वो लीवर का काम है। तो लीवर एक ऐसा ऑर्गन है शरीर में कि अगर वो ठीक हो गया तो हार्ट को बैलेंस करेगा। अगर मान लीजिए कि हम पेट की एसिडिटी को बढ़ाते गए बढ़ाते गए बढ़ाते गए तो रक्त एसिडिटी बढ़ गया, तो रक्त एसिडिटी बढ़ गया तो ब्लड को जब लेके जा रहा है हार्ट में तो वहाँ पर उसको लेने में दिक्कत करेगा।
जी।
मतलब हार्ट का काम क्या है, अगर सिंपल भाषा में बोला जाए हृदय, हृदय मतलब लेना और दय मतलब देना, तो ले रहा है और दे रहा, मतलब हमारा ब्लड जो है सिस्टम, हाँ सिस्टम से लिया और प्यूरिफाई करके हमको बाहर की तरफ पूरा भेज दिया।
हम्म। देना। प्योरीफाई कर रहा है।
तो अगर लेते समय उसको भी दिक्कत करेगा, मान लीजिए कि अम्लता उसका ब्लड का बढ़ गया, तो जो ब्लड को इजी प्रोसेस में शरीर के माने हार्ट में जाना चाहिए वो नहीं एक्सेप्ट कर रहा। अब मान लीजिए कि अगर बाय the way <clears throat> रक्त की चला तो गया हार्ट में, लेकिन उसको डिलीवर करने में दिक्कत हो रहा है, तब वो उसको दिक्कत हो रहा है, तब वो वहाँ पर प्रेशर बनेगा। मतलब लेने, मान लीजिए कि एक सिंपल भाषा में आपको हम समझा रहे हैं कि कोई आदमी कर्ज दिया, तो कर्ज दे दिया, लेकिन जिसको कर्ज दिया उससे कर्ज लेने में उसको लग रहा है कि बहुत बड़ा आदमी, हम ज़्यादा बोल देंगे तो हो सकता है हम ही को मार्केट दे, अच्छा उस दिया भी नहीं उसको, तो लेने और देने में जो उसको तकलीफ हो रहा है ब्लड को, तब वहाँ पर हार्ट को कमज़ोर करेगा और हार्ट जितना अच्छा से फंक्शन करना चाहता था वो फंक्शन नहीं करेगा।
जी।
तो प्रेशर और हार्ट का बहुत ही अच्छा एक दूसरे का संबंध है। और प्रेशर के हम तो बोलेंगे कि हर अंग, हम लोग समझते हैं जैसे हम लोग मनुष्य है कि एक लड़का है लड़की है, दस गो मिल के एक परिवार बनता है, उसी तरह हमारा शरीर में भी हाथ, दाहिना हाथ का अलग काम है, बायां हाथ का अलग काम है, दोनों आंख का अलग अलग काम है, सारे मिलकर एक शरीर बनता है।
जी।
तो हम लोग सोचते हैं शरीर तो एक है, शरीर एक नहीं है, पूरे अंग का अलग अलग। इन लोगों में भी झगड़ा झुगड़ी होता है। जैसे जीभ बोलता है कि पेट बोलता है कि तुम खाया क्यों, तो वो बोला कि खिलाया क्यों। और जीभ का आप काम देखिएगा कि जीभ क्या करता है, कोई भी रसगुल्ला भी ले लीजिए, आप 10 मिनट उसको जीभ पर रख के देख लीजिए, नहीं रखा जाएगा।
हम्म।
वो जीभ का काम है कि लिया जीभ पर और तुरंत आपको अंदर डाल दिया, उसको काम कुछ नहीं है। तो ऐसा चीज है कि थोड़ा सा हम लोग गलती करते हैं तो दांत आप देखते हैं कि कांटा है पूरा जीभ के और उसके बीच में हमारा जीभ है, तो थोड़ा सा भी कुछ गलती होता है तो तुरंत दांत काट देता है उसको। तो हमारा कहने का मतलब है कि अगर हम अपने आप को पूरे सिस्टम एक दूसरे से, जो जितना भी अंग है शरीर में सब एक दूसरे से लिंक है। आज अगर हम लिंक को ठीक करना चाहते हैं तो पेट को ठीक कर लें, मतलब खाना को सुपाच्य करने लगे तो निश्चित रूप से हम नॉर्मल लाइफ में रहकर हमको लग रहा है कि ए, बहुत बड़ा रोल अदा कर सकते हैं, बिना दवा के एक रिकॉर्ड स्थापित कर सकते हैं। बिना दवा बिना घरेलू उपचार के भी हम आजीवन स्वस्थ रहते हैं, पानी का प्रयोग और सही समय पर खा पी कर।
अच्छा, ब्लड प्रेशर का क्या नर्व के साथ कोई रिलेटेड है?
हाँ, तो, तो नर्व्स तो वही है ना। मान लीजिए कि देखिए, अगर उसमें नर्व्स आप शरीर में अगर माने नाड़ी होता है, नाड़ी मतलब उसमें रक्त का भी प्रवाह है और दोनों दोनों तरह के नाड़ी हुई हुई इसमें, एक रक्त का प्रवाह है, एक हवा का प्रवाह है। तो दोनों नाड़ियों की संख्या बहत्तर करोड़ बहत्तर हजार बहत्तर लाख बहत्तर हजार दो सौ दस नाड़ी है। तो इतना नाड़ी का जाल बिछा हुआ है कि अगर मान लीजिए कि जितने भी अगर हमारा ब्लड में नर्व्स के ही माध्यम से जा रहा है ना, खून उसमें जा रहा है, चाहे मान लीजिए कि हम सांस ले रहे हैं तो सही दिशा में अगर सांस, मान लीजिए कि सांस लेने वाला एक तो खून का आवागमन हो रहा है मैं हार्ट के साथ, और एक होता है कि सांस का हम ये बहुत आदमी को देखिएगा कि थोड़ा सा कुछ काम किया तो दम फूलने लगता है, तो वो धीरे धीरे प्रेशर बढ़ाने लगेगा।
जी।
तो अगर कहीं ना कहीं प्रॉब्लम है सांस भरने और छोड़ने में, या तो कुछ सिकुड़ रहा है सिस्टम उसका गड़बड़ बैलेंस कर रहा है, अनबैलेंस कर रहा है, तो हमारा उद्देश्य होना चाहिए कि जो नस है, जो हमारा नर्व सिस्टम है, उसको ठीक करने के लिए ए, अगर हम पानी का भी मान लीजिए, देखिए आप भी जानती हैं कि शरीर में थ्री फोर्थ पानी है, तो पानी अगर कम होने लगा, मान लीजिए कि यहाँ पर हम सोच रहे हैं कि ये इसमें तो पानी नहीं है, लेकिन इसके एक एक अंग में सेल में पानी भरा हुआ, माने यहाँ पर पानी भरा हुआ, तो इसमें जाल जो बिछा हुआ है वो चारों तरफ से पानी के लबालब है। आइए अगर हम पानी को कम करने लगे तो सूखने लगेगा, तो इसको भी सुखाएगा।
जी।
आप देखते हो कि मानिए कोल्ड स्टोरेज का ले लीजिए, कोल्ड स्टोरेज का सिस्टम क्या है, एक नली के माध्यम से पूरा पानी जा रहा, थोड़ा थोड़ा भी कर रहा है, उसमें स्प्रिंकल स्प्रिंकल कर रहा।
हम्म।
तो उसी तरह अगर हम इसमें पानी अगर नहीं हम देंगे, पानी शरीर में पूरा नहीं रहेगा तो धीरे धीरे सूखने लगेगा, तो हमारा नर्व्स का तो दिक्कत करेगा।
जी। अंत में हम ये पूछना चाहेंगे, जैसे कि योग, हम सभी जानते हैं योग के द्वारा हम स्वस्थ रह सकते हैं, क्या हम योग के द्वारा ब्लड प्रेशर को पूरा पूरी ठीक कर सकते हैं?
हाँ। हाँ।
Cake and bake bakery Parsodih बाजार स्थित एक ऐसा बेकरी जहां आपको मिलेगा original taste of bakery item और उचित मूल्य में। क्रिसमस पार्टी, बर्थडे पार्टी या कोई भी इवेंट के लिए अगर आपको केक लेना हो तो तुरंत संपर्क करें केक एंड बेक बेकरी। हमारा पता है opposite Gramin bank near Netaji public school, main बाजार, परसोडीह। हमारा फोन नंबर है eight six zero three nine two zero three nine four, seven nine zero nine double zero two four three one, nine two three double four three five six zero four.
हाँ, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। देखिए, योग का कोई विकल्प नहीं है, योग का कोई विकल्प नहीं है, और योग से तो सारी बीमारी को ठीक कर सकते हैं। यहाँ तक देखिए, हम लोग बातचीत यहाँ पर कर रहे हैं प्लेटफॉर्म पर कि शरीर की बीमारी, लेकिन योग से शरीर की बीमारी, मन की बीमारी, आध्यात्मिक विकार जो आ जाता है, बौद्धिक विकार आ जाता है, जितने तरह का विकार है उसको भी दूर कर सकते हैं।
जी।
और इसमें बड़ी भूमिका है अनुलोम विलोम प्राणायाम की। जो अनुलोम विलोम दर्शक को हम इतने बोलना चाहते हैं कि अनुलोम विलोम प्राणायाम है, आप सभी जानते होंगे कि जो बायां नाक है वो है ठंडा और दाहिना है गर्म। ये चंद्र नाड़ी और सूर्य नाड़ी बोला जाता है, मतलब ईड़ा और पिंगला, और दोनों नाड़ी कभी कभी चलता है तो सुषुम्ना, मतलब गंगा, जमुना और सरस्वती।
कर।
जैसे आप जानते हैं कि गंगा मतलब गंगा जो नदी है वो ज़्यादा क्षेत्रों में है, उसी के पैरेलल में जमुना है और थोड़ा सा सरस्वती का स्थान है इलाहाबाद में। उसी तरह हमारे शरीर में अगर मान लीजिए कि 24 घंटा में हमको लग रहा है कि अगर ग्यारह ग्यारह घंटा अगर चंद्र नाड़ी और सूर्य नाड़ी चल रहा है तो दो घंटा सुषुम्ना, दो घंटा से भी कम सुषुम्ना चलेगा, हो सकता है कि एक घंटा, उसका एक कार्यकाल है। हम स्वर विज्ञान से भी बहुत सारा बीमारी को दूर कर सकते हैं। स्वर मतलब दाहिना नाक और बायां नाक से, उसमें हम लोग बाद में चर्चा करेंगे चूंकि वो अलग विषय है।
जी। हम्म।
तो स्वर विज्ञान से भी हम इसको कंट्रोल कर सकते हैं। लेकिन चंद्र नाड़ी मत लीजिए कि बायां है तो ये ठंडा है, तो हम अनुलोम विलोम क्या करते हैं, चंद्र नाड़ी से सांस लिए उसको सूर्य नाड़ी से छोड़े, सूर्य नाड़ी से हम सांस खींचे और उसको चंद्र नाड़ी से छोड़े।
जी।
तो मतलब ठंडा के रास्ता से हम सांस को लेके गए और गर्म रास्ता से निकाले, फिर से गर्म रास्ता से हम सांस को लेके गए ठंडा निकाल से, मतलब शरीर के नाड़ी को बैलेंस कर रहा।
जी।
तो जब बैलेंस करेगा तो निश्चित रूप से हमारा प्रेशर तो बढ़ने का सवाल ही नहीं होगा।
जी।
बहुत आदमी क्या करते हैं कि अनुलोम विलोम में सांस जो भरते हैं केवल चेस्ट में भरते हैं, लेकिन हमको तीनों जोन में भरना है। लोअर मतलब स्टोमक जोन में, चेस्ट जोन और shoulder zone, lower zone, middle zone और अपर जोन। अगर तीनों जोन में हम लंबा गहरा सांस भरे और उसको छोड़ें, भरे और छोड़ें, तो हमको लग रहा है कि केवल अनुलोम विलोम से ही उसके जो हाई बीपी और लो बीपी को कंट्रोल कर सकते हैं। उसके साथ साथ अगर मान लीजिए कि हम प्रयोग करें इसको भस्त्रिका प्राणायाम, भस्त्रिका प्राणायाम अनुलोम विलोम में यही अंतर है कि भस्त्रिका प्राणायाम हम दोनों नाक से सांस भरते हैं और दोनों नाक से सांस छोड़ते हैं, भरना दोनों नाक से, लेकिन जितने हम गहरा लंबा भरेंगे उतने ज़्यादा फायदा करेगा। उसके साथ हम नाड़ी शोधन प्राणायाम कराते हैं। नाड़ी शोधन प्राणायाम मतलब कि हमको जो करना है कि अकारा उकारा, थोड़ा ध्यान का प्रक्रिया है, उसमें अगर हम गए तो तीन प्राणायाम से हम ब्लड प्रेशर को पूरी तरह से ख़त्म कर सकते हैं। शीतली प्राणायाम और शीतकारी प्राणायाम, शीतली और शीतकारी प्राणायाम में हम लोग इसमें शरीर को ठंडा देने के लिए करते हैं, ठीक है।
जी।
और उसी में एक सदनता प्राणायाम है। शीतली प्राणायाम और शीतकारी में अगर किसी भी स्थिति में मान लीजिए कि मई का महीना चाहे जून का महीना हो, मैंने बहुत गर्मी लग रहा है और मैंने आप प्यास पानी भी नहीं है कि आप पी सकते हैं, तो सिंपल है। देखिए करना क्या है इससे, देखिए इसको हम लोग जाड़ा में नहीं कराते हैं, दोनों दांत को बैठा दिए और जीभ पीछे में लगा दिए, तो कितना भी गर्मी है एकदम बीच रोड में खड़ा हो जाइए, आप जब इस तरह का प्रयोग करिएगा तो निश्चित रूप से हमारे शरीर में जो आएगा वो ठंडा हवा ही जाएगा, गर्म हवा जाने का सवाल ही नहीं है।
जी। ठंडक पहुंचेगा।
तो उसी तरह शीतकारी है, शीतकारी है कि ऐसे जीभ को ऐसे सटा लिए, ऐसे कर किए, तो शीतली शीतकारी में हम लोग करें, सदनता प्राणायाम करें, तो निश्चित रूप से हम बड़ा शरीर को ठंडापन महसूस करा सकते हैं, पा-, बिना पानी के कुछ देर तक हम रोक सकते हैं।
जी।
और सदनता प्राणायाम में दोनों दांतों के बीच के जीभ को ऐसे सटाते हैं, और जब सांस इस रास्ता से जाता है तो बहुत आदमी को हम लोग इसका प्रयोग हम लोग करवाते हैं जो नशा खो नशा खाता है, मतलब गुटखा, पान पराग जिस जिस तरह के चाहे खैनी लोग खाता है, तो जब हमारा ऑक्सीजन इस लेवल से ऐसे यहाँ से जब पास करेगा माने बाहर का, तो और जो अंदर की तरफ ले जाएगा तो धीरे धीरे उसको माने नशा मुक्ति की तरफ, अभियान की तरफ लेके जाएगा।
जी।
इतना उसमें पावर है। तो योग योग का, लेकिन बहुत लोग योग को ढंग से समझते नहीं है। सूर्य नमस्कार को योग कर देते हैं, आसन को सूर्य जो कर देते हैं, तो हम लोगों को उससे थोड़ा सा ऊपर उठकर जो सही विधि से योग करें और हाँ, प्रॉपर इंस्ट्रक्टर के माध्यम से करें, और जो भी किया है तो कर रहा है कि नहीं सही, उसको भी देखना जरूरी है।
जी, प्रॉपर इंस्ट्रक्टर के। जी।
और हम लोग गौर देने कि हम लोग कपाल भाती को भी हम हाई बीपी लो बीपी वाला को हम करा सकते हैं, बशर्ते कि उसका ध्यान कंसंट्रेट करे तब। अगर ध्यान कंसंट्रेट नहीं कर रहा तो उसको फर्क कराने से नुकसान करेगा, फायदा नहीं करेगा।
मतलब खुद से नहीं करना है, करना चाहते हैं तो कोई प्रॉपर इंस्ट्रक्टर के अंडर ही अभ्यास कीजिए, योग का अभ्यास कीजिए।
लेकिन हाँ हाँ लेकिन एक और इसमें अभ्यास करना है कि कोशिश करें कि हम घर में योग होता नहीं है तो इस शिविर का ही माध्यम लें, क्योंकि घर से थोड़ा सा निकल कर हम किसी शिविर को अटेंड करें, वहाँ पर रेगुलर निश्चित समय पर जाएं, तो निश्चित रूप से हम अगर वहाँ, चूँकि होता क्या है कि मान लीजिए कि आप नहीं जानते हैं, तो वो जो सामने बैठा हुआ वो देख रहा है, चाहे आपके बगल वाला आपको देख के अगर बोलेगा कि नहीं आप गलत कर रहे हैं तो आप सुधार सकते हैं।
जी जी। जी।
लेकिन अगर मान लीजिए कि आप घर में कर रहे हैं, चाहे लेडीज कर रहा है चाहे जेंट्स कर रहा है, मान लीजिए लेडीज कर रही है, लेडीज कर रही है तो उसके पति कुछ जानते हैं कि ये गलत कर रही है, तो बोलेंगे तो बोलेंगे हाँ हम आपसे ज़्यादा जानते हैं।
जी।
अच्छा पति अगर कर रहे हैं और पत्नी बता रही है तो वो बोलेंगे हमको ज़्यादा मत बताओ, हम अपने जानते हैं। तो इस तरह के हाँ, और हाई प्रेशर बढ़ेगा।
और हाई ब्लड प्रेशर बढ़ेगा।
तो इस तरह की भावना लोगों में आती है। तो हमारे कहने का मतलब है कि लेकिन जब वहाँ किसी क्लास में जाएगा तो कोई भी इंस्ट्रक्टर अगर रहेगा, अच्छा बगल वाला भी कोई है तो अगर कर रहा है तो उसको इंस्ट्रक्शन देगा कि आप करिए ऐसा, आप गलत कर रहे हैं तो थोड़ा इसको सुधार करिए। तो धीरे धीरे उसको जो विचार है वो विचार बदलने लगेगा। तो कहने का मतलब है कि योग से कंप्लीट चीज़ का विचार बदलने लगेगा, आपका आचार बदलने लगेगा, खान पान में परिवर्तन आने लगेगा। और धीरे धीरे हम एक और इसमें अभी हम बोल रहे हैं कि खान पान जो बीपी वाले पेशेंट है, शुगर वाले पेशेंट है, पार्किंसन वाले पेशेंट है, हार्ट के पेशेंट है, जो भी सबके लिए हम इतने बोलेंगे कि नॉनवेज से परहेज करें।
जी।
नॉनवेज अगर खाते रहेंगे तो मुश्किल है कंट्रोल करना, क्योंकि नॉनवेज जो है, मांसाहार जो है, मानव शरीर उसको पचा नहीं पाता।
उसको पचाने के लिए एक्स्ट्रा ताकत लगाना पड़ता है। जो मान लीजिए कि आपको एनर्जी आपके सर्टेन अमाउंट आपके शरीर में है, हम क्या कि एक एनर्जी ज़्यादा लगाना पड़ रहा है तो कहीं ना कहीं से तो जुगाड़ करेगा उसको लेने के लिए, तो वो आपको नुकसान करेगा। तो कहने का मतलब हमारा यही है कि आप नॉनवेज का प्रयोग तो किसी तरह बंद कर दें। और प्रेशर में एक तो मेथी दाना को भी हम बताए, एक और है हम लोग उसको भी प्रयोग करवाते हैं। मेथी दाना काफ़ी है, लेकिन फिर भी ऐसे भी अगर हम लोग बता दें बहुत सारा प्रयोग तो लोग सोचने लगेगा कि एक के साथ खा लें, चूँकि लोग सोचता है कि ये दवा नहीं है, दवा टैबलेट खाना लोग पसंद करता है, और जबकि टैबलेट खाता है तो कहीं ना कहीं कंस्टिपेशन का शिकार होने लगता है और भी उसको बढ़ने लगता है। चूँकि जो अंग्रेजी दवा बना है वो भारतीय परिवेश के लिए नहीं बना, वो जैसे शरीर के अंदर में जाएगा तो गर्मी उत्पन्न करेगा, और अंग्रेज लोग चूंकि ठंडा होता है तो उन लोगों के शरीर में जाएगा तो गर्मी करेगा, तो उन लोगों के लिए फायदा है, लेकिन हम लोगों के लिए नुकसान करता है।
जी।
तो हमारे कहने का मतलब है कि कोशिश करें कि अंग्रेजी दवा का 100% बहिष्कार करें और हमारे घरेलू चिकित्सा, हमारे लाइफ स्टाइल को अपना सुधार लें, तो निश्चित रूप से प्रेशर को हम कंट्रोल कर सकते हैं, कंट्रोल का क्योर कर सकते हैं।
जी, मतलब कोशिश करना चाहिए बीमारी आने से पहले उसका परहेज करें।
और एक इसके साथ और हम दर्शक को बताना चाह रहे हैं कि जो बीमारी सब है वो खुद के अपना सोच है। हम अगर चाहेंगे तो कि मेडिकल साइंस इसमें इतना है कि दवा कंपनियां दवा बेचना चाह रही है, तो क्या करेगी कि जैसे शुगर का केस में हम आपको पहले भी बताए थे कि एक मान लीजिए आपका एज पचास है तो 150 अगर शुगर आ रहा है तो आप हंसते खिलते रहिए, चिंता मत चिंता चिंता मत करिए कि हमारा शुगर बढ़ा हुआ।
जी। शुगर।
उसी तरह प्रेशर का भी है, आप अगर योग करते होंगे तो बहुत आदमी आपका देखिएगा कि योग करने वाले, सही विधि से योग करने वाले का पल्स रेट हमेशा एक सौ बीस बाई अस्सी आएगा।
जी।
तो अब बहुत सारे डॉक्टर बोलेंगे कि आप लो बीपी के शिकार हो रहे हैं, लेकिन ये नहीं देख रहे कि योग से उसका जो प्रेशर है वो एकदम लोएस्ट के तरफ रहता है, और उसका पल्स रेट भी हमारा जो है उस बहत्तर से नहीं, बहत्तर के आसपास रहेगा, सत्तर रहेगा, उनहत्तर रहेगा, लेकिन जो नॉर्मल आदमी है उनका अस्सी के लगभग में पार रहेगा।
जी। हम्म।
तो प्रेशर जो है आपका योग करने वाले का बहुत कुछ परिवर्तन आता है, और उसमें हम उसके बारे में जितना भी योग के बारे में चर्चा किया जाए, क्योंकि अगर गीता भी अगर पढ़िएगा तो योग ही है, तो सारा कुछ समाहित है योग में, और योग का तो कोई विकल्प नहीं है।
कम होगा।
लेकिन हम इतने बोलेंगे कि लास्ट में कि अगर हमारी भारतीय खान पान में हम घुस जाएं अंग्रेजी व्यवस्था के से ऊपर उठ के हम भारतीय खान पान को अपनाएं, मोटे अन्न खाएं। अब जैसे सब्जी भी मोटा खाएं, मतलब उसमें छिलके वाली सब्जी खाएं। हम लोग क्या करते हैं, आलू का छिलका निकाल बाहर कर देते हैं, कद्दू का। और एक और आज अच्छा हुआ याद पड़ा, अभी जाड़ा का मौसम है, कद्दू भी आ रहा है, तो कद्दू का भी अगर हम एक कप जूस अगर रोज़ पिए तो प्रेशर में काफ़ी सुधार होगा।
दोनों में ही।
हाँ, दोनों में, दोनों में सुधार होगा। अगर तासीर अभी ठंडा है, क्योंकि मान लीजिए किसी किसी का है कि जैसे जूस पिया उसको सर्दी खांसी होने लगता, तो उन लोगों के लिए है कि एक कटोरा को गर्म कर लें, इनडायरेक्ट हीट में मैंने गर्म कर लें, और एक कप जूस निकालें, जूस को उसमें डाल दें तो तासीर बदल जाएगा।
हम्म।
तो कद्दू का जूस अगर बनाते समय छिलका नहीं उतारना, अच्छा से धो लीजिए, और धोने के बाद उसमें दस गो तुलसी पत्ता, दस गो धनिया पत्ता, दस गो पुदीना पत्ता डालकर उसका चटनी बना लें और उसी के साथ उसको मिक्स कर दें, माने कद्दूकस करके रस निकाल के पिला दें।
हम्म।
देखिएगा वो पंद्रह बीस दिन का प्रयोग करिए, बहुत फ़ायदा होगा। तो हम लोग जितने भी तरह का सब्जी है, छिलका युक्त सब्जी खाएं, मोटे अन्न का प्रयोग करें और सही कम से कम पाँच लीटर मेडिकेटेड पानी जो हम बताएं उसके अनुसार प्रयोग करें, तो निश्चित रूप से हम हंड्रेड परसेंट उसको ब्लड प्रेशर को क्योर कर सकते हैं।
हम्म। मैं आशा करती हूँ आज हम और हमारे दर्शक श्री अरविंद प्रसाद जी से बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारियाँ हासिल किए हैं। आज का कार्यक्रम यहीं तक। देखते रहिए ग्लोब टीवी झारखंड के आलाप के इस कार्यक्रम को, ताकि आगे भी इस तरह की बहुत ही ज़रूरी जानकारियाँ हम आप तक पहुँचा सकें।